औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहसिन रज़ा और आप लोग देख रहे हैं twenty four hour seven Teachers Online. दोस्तों, हमारी Data Communication की क्लास चल रही है और आज उस सीरीज का हमारा <clears throat> तेरहवां लेक्चर है। दोस्तों, आप लोगों को पता है कि हम पिछली दो तीन क्लासों से जो है वो Digital Transmission के ऊपर बात करते चले आ रहे हैं। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम जो है वो डिजिटल सिग्नल की बात करते चले आ रहे हैं। हम देख रहे हैं कि कैसे हम डिजिटल सिग्नल को Digital Transmission के अंदर कन्वर्ट करते हैं। दोस्तों, उसके लिए हम लोगों ने तीन मेथड पढ़े थे। सबसे पहला जो है वो लाइन कोडिंग का पढ़ा था, फिर हम लोगों ने Block Coding को देखा और Scrambling को देखा। दोस्तों, लाइन कोडिंग के ऊपर पिछली क्लास के अंदर मैंने विद इन डिटेल बात की और आप लोगों को समझाया कि कैसे लाइन कोडिंग जो है वो वर्क करती है। आज की क्लास में हम लोग Block Coding और जो हमारा तीसरा मेथड है Scrambling का, उसके ऊपर बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास शुरू करते हैं। और आज की क्लास शुरू करने से पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि हमने अपनी पिछली क्लास के अंदर क्या बात की थी। दोस्तों, पिछली क्लास के अंदर मैंने आपको पहले भी बताया कि हम लोगों ने बात की थी लाइन कोडिंग के हवाले से और उसकी जो डिफरेंट टेक्निक्स थी बाइपोलर और इस तरह की, वो मैंने आपको विद इन डिटेल समझाई थी। मैंने आपको बताया था कि what is the main difference between the data rate and signal rate, और इसके साथ ही आखिर के अंदर हम लोगों ने ये भी देखा था कि डेटा एलिमेंट और सिग्नल एलिमेंट के अंदर क्या फर्क होता है। तो चलिए दोस्तों, हम आज की अपनी क्लास शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज की क्लास के अंदर हम लोगों ने क्या बात करनी है। दोस्तों, आज की क्लास के अंदर आपको मैंने पहले बताया कि हम लोग बात करेंगे Block Coding की और Scrambling की। हम देखेंगे हम Block Coding को कैसे करते हैं, इसके अंदर हमारे पास कौन कौन से स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं, और इसी तरह हम Scrambling को देखेंगे और देखेंगे कि हमारे पास कौन कौन सी एग्जाम है Scrambling की। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास शुरू करते हैं और देखते हैं सबसे पहले हम Block Coding को। दोस्तों, Block Coding को हम Error Detection मेथड भी कहते हैं। <clears throat> दोस्तों, हमने जो पीछे लाइन इनकोडिंग को पढ़ा तो हमने उसमें देखा था कि हमारे पास एक प्रॉब्लम था जिसको हम Synchronization कहते हैं। इसके अंदर हमें क्या होता है, इसके अंदर हमें पता नहीं होता कि हमारे कहां से लॉन्ग्स जो हैं वो जीरो स्टार्ट हो रहे हैं और कहां से हमारे लॉन्ग वंस जो है वो स्टार्ट हो रहे हैं। यहाँ पे लिखा भी हुआ, when we are using line coding we are not where to start the long zeros and where from start long ones, कि कहां से हमारे जो है वो जीरोस स्टार्ट हो रहे हैं डेटा के अंदर और कहां से जो है वो वंस स्टार्ट हो रहे हैं। This problem is known as synchronization problem. इस प्रॉब्लम को हम Synchronization प्रॉब्लम भी कहते हैं। To over The said problem we use second technique known as block coding. हम जो है लाइन कोडिंग अगर यूज करते हैं तो Synchronization का हमें प्रॉब्लम आता है। इसको खत्म करने के लिए जो है हम लोग दूसरी टेक्निक जिसको हम Block Coding कहते हैं वो यूज करते हैं। In this method we convert the m bits into the n bits, कि हमारे पास जितनी बिट्स होती हैं m bits, number of bits, उनको हम n bits के अंदर कन्वर्ट करते हैं। These number of bits is less than, यानी m n number of जो है m less than n. It's tell about where is long series of zeros. ये हमें ये बताती हैं कि हमारे जो जीरोस हैं लॉन्ग वो कहाँ पे हैं, and where from start long zeros one, कि हमारे जो लॉन्ग वन हैं वो कहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं। We add some extra bit with the original bits known as the redundancy bit. हम जो है क्या करते हैं, हमारी जितनी भी बिट्स आ रही होती हैं उसके साथ हम कुछ एक्स्ट्रा बिट्स ऐड कर देते हैं, इनको हम रिडंडेंसी बिट्स भी कहते हैं। ये एक्स्ट्रा जो बिट्स ऐड की जाती हैं ये हम इसलिए ऐड करते हैं ताकि हमें पता चल सके कि हमारे जो जीरोस हैं वो कहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं और जो हमारे वन्स हैं वो कहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं। दोस्तों यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर आपको मैं एक जो है डायग्राम दिखाता हूं जिसके अंदर हम Block Coding के तीनों जो हमारे स्टेप्स हैं वो देखने को मिलेंगे। हमारे पास तीन स्टेप्स हैं जिसके अंदर हम Block Coding करते हैं। सबसे पहले जो है वो Division है, फिर हमारे पास Substitution है, उसके बाद जो है हमारे पास Combination है। यहाँ पे पिक्चर आपको एक नजर आ रही है। यहाँ पे देखें आपके पास m यानी नंबर ऑफ बिट्स हैं और ये आपकी जो नंबर ऑफ बिट्स हैं अगर हम देखें तो यहाँ पे देखें वन वन जीरो और वन यानी कि चार बिट्स हैं। यहाँ पे हमारी Division का अमल होता है, ये हमने डिवाइड कर दिया सारी बिट्स को। उसके बाद है Substitution. Substitution के अंदर हम लोग क्या करते हैं, हम अपनी जो एम नंबर ऑफ बिट्स हैं उनके साथ एन नंबर ऑफ बिट्स जो हैं वो ऐड करते हैं और Combination के अंदर हम उनको कंबाइन कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखें अब पहले जो एम नंबर ऑफ बिट्स हैं तो वहां पे वन वन जीरो और वन है, लेकिन अगर हम Combination वाले पोर्शन के अंदर आकर देखें तो यहाँ पे हमारे पास जो है <clears throat> zero one zero one zero और वन है, यानी कि यहाँ पे हमारे पास चार बिट्स थी और यहाँ पे हमारे पास छह बिट्स हो गई हैं। तो हमने ऊपर एक फॉर्मूला भी पढ़ा था कि m is less than n, और यही जो हमने नंबर ऑफ बिट्स ऐड की हैं इनको हम रिडंडेंसी बिट्स जो है वो कहते हैं, और n जो है वो ग्रेटर देन m है। आप ऐसे भी लिख सकते हो या m less than n, के n जो नंबर ऑफ बिट्स हैं उनसे लेस देन है। तो ये दोस्तों हमारे पास Block Coding की एक जो है तीन स्टेप हैं, उनके अंदर हम लोगों से हमको पता चल जाता है हमें कि हमारे कहाँ से long number of zero start हो रही है और कहाँ से हमारे लॉन्ग जो है वो नंबर ऑफ वन स्टार्ट हो रहे हैं। दोस्तों इसके बाद हम एक एग्जांपल देख लेते हैं Block Coding की जिसके अंदर हमें पता चल सके। इसके लिए हम लोग स्कीम यूज कर रहे हैं four B divided by five B, यानी कि four bits divided by five bits. तो यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल आपको नजर आ रही है, we need to send data at one M B rate. हमारे पास वन एम बी पर सेकंड जो है वो रेट है। What is the minimum required bandwidth, हमें कितनी Bandwidth रिक्वायर्ड होगी using a combination of four B and five B technique हम यूज कर रहे हैं, एंड एन आर जेड यानी नॉन रिटर्न टू जीरो और मैनचेस्टर कोडिंग जो है वो हम यूज करेंगे। दोस्तों हम इसके सोल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पे देखें एम जो है यानी कि वो हमारे पास फोर है और एन जो है वो हमारे पास फाइव है, और हमने यही पढ़ा था कि एन जो है वो ग्रेटर देन होता है एम के। तो यहाँ पे देखें एन जो है वो फाइव है और एम जो है वो फोर है। तो हम सबसे पहले जो है वो डेटा रेट कैलकुलेट करते हैं। डेटा रेट जो है वो देखें four bits equals one M B और इसी तरह हमारे पास जो फाइव बिट्स हैं वो हमारे पास one point five M B आ गया। डेटा रेट कैलकुलेट करने का जो है यहाँ पे देखें हमारे पास जो सिग्नल रेट है वो ग्रो हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे हम फोर से फाइव पे आ रहे हैं, ये बिट्स भी बढ़ रही हैं और हमारा जो डेटा रेट है वो वन एम बी से one point two five M B जो है वो हो रहा है, तो ये भी हमारा ग्रो हो रहा है। तो यहाँ पे हम data rate N R Z method के जरिए जो है हम जब कैलकुलेट करते हैं तो यहाँ पे देखें एन आर जेड जो है वो minimum bandwidth is half of the data rate. ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि एन आर जेड के हमारी half of the data rate होती है। तो यहाँ पे देखें इसका जो फॉर्मूला है वो एन डिवाइडेड बाई टू है, तो एन जो है वो हमारे पास वन पॉइंट टू फाइव है और डिवाइडेड बाई टू आ गया। तो हम इस वन पॉइंट टू फाइव को टू से जो है वो डिवाइड करते हैं तो हमारे पास sixty two point five M B per second आ गया। अब इसी तरह अगर हम इसको गीगा हर्ट्ज के अंदर कन्वर्ट करते हैं तो वो हमारे पास यानी कि हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो हमारे पास छह सौ पच्चीस आ जाएगा। इसी तरह अगर हम मैनचेस्टर को देखते हैं तो उसकी जो हमारे पास स्पीड होती है वो वन मेगा हर्ट्ज होती है, लेकिन हमारे पास जो है वो फिक्स छह सौ पच्चीस गीगा हर्ट्ज आ रही है। दोस्तों ये थी हमारी Block Coding. अब इस Block Coding के जरिए देखें हमने मैंने आपको बताया कि जब हम लोग Block Coding यूज करते हैं तो हमारे जो है वो Synchronization का प्रॉब्लम भी जो है वो रिजॉल्व हो जाता है, और उसके बाद हमारे पास जो Bandwidth है ये भी कम से कम यूज होती है। अगर हम एन आर जेड को देखें तो इसकी छह सौ पच्चीस गीगा हर्ट्ज है और मैनचेस्टर को देखते हैं तो ये हमारे पास वन मेगा हर्ट्ज है। तो ये भी हमारी जो Bandwidth है वो एन आर जेड के अंदर जो है वो कम यूज हो रही है। तो ये प्रॉब्लम Bandwidth वाला भी हमारा रिजॉल्व हो गया, क्योंकि हमने यही पढ़ा है कि जब हम डेटा ट्रांसफर करें तो हम कम से कम जो है वो Bandwidth का इस्तेमाल करें। उसके बाद अब यहाँ पे Block Coding को यूज करते हुए हमारी एक नई प्रॉब्लम अराइज हो जाती है जिसको हम डी सी कंपोनेंट कहते हैं। इंशाल्लाह वो जो हम अगली टेक्निक पढ़ने वाले हैं उसके अंदर वो भी रिजॉल्व हो जाएगी। तो हमने पीछे पढ़ा कि हमारी जो Synchronization की प्रॉब्लम थी वो लाइन कोडिंग के ऊपर थी, जो कि Block Coding ने रिजॉल्व कर दी। अब Block Coding के ऊपर एक डी सी कंपोनेंट की प्रॉब्लम है, ये हमारी इंशाल्लाह अगली जो हमारी कोडिंग स्कीम है Scrambling वो रिजॉल्व कर देगी। इसी तरह ये जो हमने फोर बी और फाइव बी यानी कि फोर बिट्स और फाइव बिट्स की स्कीम देखी है, इसी तरह हमारे पास एट बी और टेन बी की भी स्कीम होती है, यानी कि एट बिट्स और टेन बिट्स, और it's uses disparity controller. इसके अंदर जो है फिर हम एक डिस्पैरिटी कंट्रोलर भी यूज करते हैं। इंशाल्लाह कमिंग लेक्चर्स के अंदर ये भी मैं आप लोगों को सिखा दूंगा। उसके बाद दोस्तों आज की क्लास की हमारी जो आखिरी टेक्निक है वो हमारे पास Scrambling है। अब Scrambling के अंदर क्या होता है, हमने बाईफेज स्कीम के बारे में पढ़ा। Biphase scheme is suitable for dedicated link LAN but not for long distance. हमारी जो वो लाइन कोडिंग स्कीम थी उसके अंदर हमने बाईफेज पढ़ा था और उसको हमने पढ़ा है कि ये लॉन्ग डिस्टेंस के लिए जो है वो सूटेबल नहीं है। इसके बाद हमारे पास Block Coding, हमने Block Coding को देखा, उसके साथ एन आर जेड को जो है वो हमने जोड़ा, तो हमारी जो Synchronization की प्रॉब्लम थी वो रिजॉल्व हो गई। लेकिन along with that we have another problem जिसको हमने डीसी कंपोनेंट कहा। तो मैंने आपको बताया कि डीसी कंपोनेंट जो है वो हम लोग Scrambling जब हम टेक्निक यूज करेंगे इसके अंदर हम bipolar A M I have narrow bandwidth, no D C component but synchronization issues, long series of zero. तो हम Scrambling के जरिए जो है वो डीसी कंपोनेंट की जो प्रॉब्लम है उसको रिजॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे देखें अब Scrambling के अंदर होता क्या है, in scrambling we increase the number of pulses instead of number of bits, कि हम जो है वो अपनी जो Pulses हैं उसको इंक्रीज कर देते हैं बजाय इसके कि हम नंबर ऑफ बीट्स को बढ़ाएं, क्योंकि हमने Block Coding के अंदर जो है वो नंबर ऑफ बीट्स को जो है वो बढ़ा दिया था, उसको फिर हमने आगे जिससे हमारी Synchronization की प्रॉब्लम रिजॉल्व हो गई। Because in block coding when we increase the number of bits, जब हम Block Coding के अंदर नंबर ऑफ बिट्स को इंक्रीज करते हैं it will increase the data rate, data rate भी बढ़ जाता है as well as it increase bandwidth, और हमारी जो Bandwidth है वो भी बढ़ जाती है। लेकिन हमारी जो Data Communication है उसके अंदर हम लोगों ने पढ़ा है कि अगर हमारी Bandwidth बढ़ेगी तो वो हमारा अच्छा जो है वो ट्रांसफर रेट नहीं होगा। तो जब हमने यहाँ पे but in scrambling when we increase the pulses, जब हम Pulses को इंक्रीज करते हैं it increase the data rate, इससे डेटा रेट तो इंक्रीज होता है but not increase the bandwidth, इससे हमारी जो Bandwidth है वो इंक्रीज नहीं होती। तो ये हमारा Scrambling का एक फायदा है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक डायग्राम नजर आ रही है, यहाँ पे देखें एक तरफ सेंडर है, दूसरी तरफ रिसीवर है, और यहाँ पे modified A M I encoding है और मॉडिफाइड ए एम आई डिकोडिंग है। यहाँ पे वायलेटेड डिजिटल सिग्नल है, तो ये जो वायलेटेड डिजिटल सिग्नल है ये भी अगली स्लाइड के ऊपर मैं आपको समझा देता हूं कि ये Scrambling के अंदर क्यों आ रहा है। तो दोस्तों Scrambling की आगे हमारे पास जो है कुछ टाइप्स हैं, कुछ टेक्निक्स हैं, जिनमें जो पहली टेक्निक है वो B eight Z F है, यानी कि bipolar with eight zero substitution. इसी तरह हमारे पास इसकी जो दूसरी टेक्निक है इसको हम high density H D B three bipolar with three zero substitution कहते हैं। अब इसके अंदर होता क्या है, इसके अंदर होता ये है कि जहां पे हमारे पास एट जीरो आ जाएं वहां पे हम कोई एक अपना Substitution जो है वो ऐड कर देते हैं। इसी तरह हमारे पास अगर थ्री दूसरी जो High Density वाली है उसके अंदर हम देखते हैं कि अगर हमारे पास थ्री जीरो इकट्ठे आ जाते हैं तो उसको भी हम एक मेथड के जरिए जो है वो रिमूव कर देते हैं। यहाँ पे देखिए हमारे पास एक डेटा है, यहाँ पे one zero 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 zero. अब यहाँ पे देखिए हमारे पास पहला जो है वो वन है, ये हमारा पॉजिटिव लेवल है यानी कि लाइन से ऊपर है, ये वन जो है वो पॉजिटिव लेवल को रिप्रेजेंट कर रहा है। आगे हमारे पास आठ जो है वो जीरोस हैं। तो जब मैंने आपको बताया कि बी एट जेड एस के अंदर हम लोग क्या करते हैं, जहां पे हमारे पास इकट्ठे डेटा के अंदर एट जीरोस आ जाएं तो हम लोग जो है उसे रिप्लेस कर देते हैं V B zero V B. अभी मैं आपको थोड़ी देर में बता देता हूं कि वी क्या है और बी क्या है। तो यहां पे देखें जब हमारे पास ये फोर्थ जीरो आई तो हमने इसको ए एम आई यानी कि अल्टरनेट जो है वो चेंज हो गया, हमने इसको ऊपर ले गए, वी आ गया और फिर आगे हमारे पास जीरो आ गई, इसको अल्टरनेट किया नीचे ले आए, फिर जीरो आ गई, फिर हमने देखे जीरो के साथ वी और बी हमने यूज किया। तो यानी जब हम यूज करेंगे A B eight Z S वाली टेक्निक तो इसके अंदर हमारे पास हम दो बी आएंगे और दो जो है वो वी आएंगे। अब यहाँ पे देखें यहाँ पे बिल्कुल हमारा जो सिग्नल था वो चेंज होकर ये जो येलो कलर की लाइन है ये हमारा अब सिग्नल बन गया। तो देखें जब ये छोटा सिग्नल बन जाएगा तो हमारा जो डेटा रेट है वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगा। यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे देखें एट जीरो आपको नजर आ रही है, जहां पे एट जीरो होंगी तो हम थ्री जीरो को जो खत्म करेंगे उसके साथ हम वी बी जीरो और वी बी लगा देंगे। अब ये वी बी क्या है, वी जो है वो वायलेशन है और बी जो है वो बाइपोलर है। यहाँ पे देखें जहां पे वी आ रहा है आपकी वायलेशन आ गई तो हमने उस सिग्नल को जो है वो चेंज कर दिया, उसको पॉजिटिव ले गए और फिर आगे बी आ गया, फिर वायलेशन आ गई तो हमने उसको नेगेटिव की तरफ ले गए और फिर हमारे पास आगे देखें यहाँ पे वी आ रहा है, हमारे जो सिग्नल है उसके अंदर वायलेशन आ गई, इसको नेगेटिव ले आए और फिर इसको हमने पॉजिटिव कर दिया। <clears throat> तो दोस्तों ये हमारी टेक्निक है बी एट जेड एफ की। इसी तरह अगर हम देखते हैं ये तो है हमारा पॉजिटिव जो है पहला जो नंबर है वो हमारा पॉजिटिव है। अगर यही जो है हमारा नेगेटिव हो तो यहाँ पे देखें वही हमने जो है वो वन और एट जीरोस लिए हैं और यहाँ पे देखें अब जो हमारा पहला नंबर है वो हमारा प्रीवियस लेवल के ऊपर जो है वो नेगेटिव है। तो यहाँ पे देखें हमारे जो सिग्नल है वो बिल्कुल जो ऊपर थे वो नीचे आ गए हैं और जो ऊपर नीचे थे वो ऊपर चले गए हैं। यहाँ पे वी देखें नीचे आ गया, यहाँ पे जो वी है वो ऊपर था। जैसे ही हमारा जो पहली बिट है यानी कि जो पहली बिट होगी वो हमें बताएगी कि हमारा जो सिग्नल है वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है। तो यहाँ पे देखें V B zero V B आ गया और हमारा जो सिग्नल है वो इस तरीके से बन गया। तो ये हमारी जो है वो पहली टेक्निक है जिसको हम बी एट जेड एफ कहेंगे। इसके बाद दोस्तों हमारी आ जाती है जी दूसरी टेक्निक जिसको हम bipolar with three zero substitution कहते हैं।
कि जहां पे हमारी एट जीरो आएंगी तो उसको हम थ्री जीरो के साथ जो है वो सब्स्टिट्यूट कर देंगे। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, हमारे पास दो रूल हैं। एक रूल नंबर वन है if one non zero odd, कि हमारा जो है अगर जो है ऑड आ गया तो यहाँ पे देखें चार जीरो हैं तो हमने उसको वी से जो है वो रिप्लेस कर दिया है। रूल नंबर जो टू है वो हमारे पास देखें अगर हमारी टू जो है वो नॉन जीरो हैं, इवन वो बन जाएंगी तो उसको जो हम रिप्लेस करेंगे, यहाँ पे फोर जीरो हैं तो हम जो है वो उसको बी जीरो जीरो we कर देंगे। अगर हमारे पास जीरो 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 है तो उसको हम जीरो जीरो we कर देंगे। तो ये ऑड और जो इवन है और ये जो हमारी One Non-Zero है और Two Non-Zero है, ये अभी मैं आपको डायग्राम की मदद से समझाता हूं कि कैसे हम इसको चेंज करते हैं। तो यहाँ पे देखें आपको एक डायग्राम नजर आ रही है, यहाँ पे जो है वन और वन यानी कि आपके पास टू जो है वो नॉन जीरो आ गया, तो यहाँ पे जो है आपका रूल नंबर जो है टू वो अप्लाई हो रहा है। आगे देखें आपके पास फोर जीरो है और जब फोर जीरो आ जाती है तो हम लोग यूज करते हैं बी जीरो जीरो we. तो यहाँ पे देखें Two Non-Zero आ गई तो ये आपकी इवन बन जाती है, और यहाँ पे देखें बी जीरो जीरो और वी जो है हमने यहाँ पे यूज किया है। ये टू एक हमारे पास पॉजिटिव का है, एक हमारे पास नेगेटिव का है, आगे बी आ गया ये पॉजिटिव का है, यहाँ पे वायलेशन आ गई, फिर जीरो जीरो है ये लाइन के साथ आ गया, और फिर वी है ये वायलेशन आ गई, तो यहाँ पे हमने इसको पॉजिटिव कर दिया। तो दोस्तों ये तो था Two Non-Zero यानी कि इवन नंबर के साथ। अगर हमारे पास जो है ये देखें बिल्कुल मैंने इसको हाईलाइट भी कर दिया वन को। इसी तरह अगर हम दूसरी साइड पे देखें तो यहाँ पे देखें बिल्कुल एक वन है, इसका मतलब ये है कि One Non-Zero है तो ये हमारे पास ऑड है, तो ऑड उसके बाद फिर फोर जीरो हैं, तो यहाँ पे देखें रूल नंबर वन अप्लाई होगा। हम मैंने आपको बताया कि यहाँ पे जीरो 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 और जीरो है, तो जहां पे फोर जीरो इकट्ठी हैं तो हम इसको रिप्लेस कर देते हैं वी के साथ, यानी जीरो जीरो और वी। तो यहाँ पे देखें <clears throat> हमारा जो है वो वन आ गया यानी ऑड है, इसको मैंने नेगेटिव लिया, फिर हमारे पास थ्री जीरो आ गई और फिर मैंने इसको जो है वो जीरो जीरो we कर दिया है। तो ये हमारे पास दूसरी technique high density H D B three है। उम्मीद है आप लोगों को ये दोनों technique B eight Z F यानी कि जब हमारे पास एट जीरो आए तो उसको कैसे हम चेंज करते हैं, और जहां पे हमारी high density H D B three वाली टेक्निक जहां पे हमारे पास फोर जीरो आ जाएं तो उसको हम कैसे चेंज करते हैं थ्री Substitution जीरो के साथ। उसमें हमने दो रूल पढ़े हैं, One Non-Zero ऑड और Two Non-Zero जो है वो इवन है, ये कैसे चेंज होता है ये मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन किया है। उम्मीद है आप लोगों को समझ आ गया होगा। दोस्तों ये थी हमारी आज की क्लास। आज की क्लास हम थोड़ी सा टाइम ज्यादा हो गया है, हम यहीं पे खत्म करते हैं और एक बार क्विकली जो है वो समराइज करते हैं कि आज की क्लास के अंदर हम लोगों ने क्या पढ़ा। आज की क्लास के अंदर हमारी जो दो टेक्निक थी जो बच गई थी पिछली क्लास के अंदर, Block Coding और Scrambling, उस हवाले से पढ़ा है। दोस्तों आइंदा आने वाली क्लास के अंदर हम लोग अपनी एक नई डिस्कशन शुरू करेंगे। पहले हम लोग Digital to Digital Conversion की बात कर रहे थे, आइंदा आने वाली क्लास के अंदर हम लोग इंशाल्लाह Analog to Digital Conversion और Digital Transmission की डिस्कशन जो है वो जारी रखेंगे और हम देखेंगे कि कैसे हम एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल के अंदर कन्वर्ट करते हैं। दोस्तों आखिर में मैं यही कहूंगा कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो आप उन्हें लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर किया करें जिनका ये सब्जेक्ट है Data Communication का, इंशाल्लाह उनको भी सीखने का मौका मिलेगा। और कमेंट करके अपना फीडबैक भी दिया करें और मेरा channel twenty four hour seven teachers online जरूर सब्सक्राइब करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो, हर आने वाला लेक्चर आप लोगों तक पहुंच सके और आप उससे सीख सकें। दोस्तों मिलते हैं अगली Data Communication की क्लास में, उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज।